क्या कारण था? मुहम्मद गोरी से अकेले पृत्वी राज चौहान ने ही युद्ध किया, बाकी पडोसी हिंदु राजा क्या करहे थे? क्या कारण था? अक्बर से केवल मेवाड के महाराना प्रताब लोहा ले रहे थे, बाकी पूरे भारत के राजा कहां थे? क्या कारण था माराष्ट के शिवाजी माराज अकेले अफजल खां और औरंग जेब से युद्ध लड़ रहे थे बाकी के हिंदू राजा कहां थे जब हिंदू की आपसी फूट और घमन ने इन शूरवी राजाओं को कभी एक मत और एक साथ नहीं होने दिया तो बैचारे अकेले मोधी क्या कर लेंगे सभी देश द्रोही मिलकर इसे भी गिरा देंगे हमारा देश सैकडों हजारों साल से विदेशी आखरमणों को जेल रहा है कभी हम सनातनी पूरे विश्व में फैले थे आज इसी आपसी फूट के कारण भारत में भी अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे है ये आखरी मौका है फिर कोई नरेंद्र मोधी जैसा हिंदुवादी शाशक नहीं मिलेगा मन की हल्दी घाटी में राना के भाले डोले हैं यू लगता है चीक चीक कर वीर शिवाजी बोले है पुर्खो का बली दान घास की रोटी भी शर्मिंदा है कटी जंग में सांगा की बोटी बोटी शर्मिंदा है खुद अपनी पहचान मिटा दी कायर भूके पेटों ने तोपी जाली दार पहन ली हिंदू ओके बेटों ने सिर पर लानत वाली छट से खुला ठिकाना अच्छा था तोपी गोल पहनने से तो फिर मरजा ना ही अच्छा था मतुरा अवद पूरी घायल है काशी घिरी कहारों से यद कुल गट बंदन कर बैठा कातिल नादिर शाहों से कुछ वोटों की खाते लज्जा आई नहीं निठलों को कडा कलावा और जनेहु बेज दिया कठ मुलों को मुख से आहा तलक नहीं निकली धर्मद्वजा के फटने पर कब तुमने आसू छलकाए गौमाता के कटने पर लगता है पूरी आजम की मननत होने वाली है हर हिंदू की इस भारत में सुननत होने वाली है जागे नहीं अगर हम तो ये प्रशन पीडियां पूछेगी गनपकडे बेटे बुर्खे से लधी बेटियां पूछेँगी बोलेगी है आर्य पुत्र अंते मुद्धार किया होता खतना करवाने से पहले हमको मार दिया होता सोते रहो सनातन वालो तुम सत्ता की गोदी में पर सांस आखरी तक भगवा की रक्षा हे तू लड़ूंगा मैं शीश कलम करवा लूंगा पर कलमा नहीं पड़ूंगा मैं सभी हिंदू उसे प्रातना है कि इस वीडियो को एक-एक हिंदू तक पहुचा दीजिए जाए हेंद, जाए शुचा